असलाम अलेकूम गुड मॉनिंग आप सबका मेरे यूट्यूब चनल में वापस स्वागत है अगर आप मेरे चनलना पहली बार देखते हो या भी तिक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी लाल सब्सक्राइब का बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करने ना भूले मेरी पेड सर्विस के लिए मेरा वाटस अप नमबर डिस्किप्शन में दे रखा है वीडियो को लाइक करें बिना बिल्कुल भी बन ना करें मैं टेलिग्राम चलन पे भी लाइब अपडेट्स देता हूँ टेलिग्राम का लिंक डिस्किप्शन में दे रखा है अगर टेलिग्राम बैंड है आपकी कंट्री में तो आप मुझे ट्रुटर पे फॉलो कर सकते हैं ट्रूटर का लिंक डिस्किप्शन में दे रखा है MCX के लेवल वीडियो के लास्ट में है तो अगर आप MCX में काम करते हो तो आपको पूरा वीडियो देखना जरूरी है मैं MCX के लेवल शाम को वापस अपडेट करता हूँ पांच बजे जब आएनर बंद हो जाता है कम्यूनिटी पोस्ट में वो देखने के लिए आपको जॉइन का बटन दबाना पड़ेगा उसके साथ साथ आप वीकली MCX के लेवल भी देख पा हुए गोल्ड निस्तो तीन के आसपास चल रहा है तक्रीबन 4-5 डॉलर के असपास उपर चल रहा है अपने फ्राइडी की क्लोजिंग से तक्रीबन 1898-50 के असपास की क्लोजिंग होई थी फ्राइडी अभी अच्छा उपर चल रहा है चलिए आज का रेजुस्टे सपोर्ट देख लेते हैं क्या क्या है उससे पहले ध्यान रखेगा कि इलेक्षिन आने वाले हैं तो थोड़ा सा कॉशेस हो जाएगा अगले दो हफ्टे अब लेवल्स देख लेते हैं गोल्ड का रेजिस्टेंस है आज का उन्हें 111 डॉलर का गोल्ड का सपोर्ट है आज का 1890 डॉलर गोल्ड का ट्रेंड फिलहाल वीक है तो अवाइड कीजिएगा बाइंग करना 1890 के नीचे जाता है और सस्टेन करता है तो और ज्यादा वीगनेस आ सकती है 1880 और 1870 तक की 1911 के उपर थोड़ा गोल्ड पॉजिटिव हो जाएगा और 1920 और 1930 तक जा सकता है फिलहाल गोल्ड का ट्रेंड वीक है तो अवाइड कीजिएगा बाइंग करना अब आते हैं सिल्वर पे यह है सिल्वर का चार्ट 24-20 के आस पास चल रहा है तक्रीव नाधा पसेंट उपर अपने लास्ट वीक की क्लोजिंग से चली आज का रोजिस्टर सपोर्ट देख लेता है क्या क्या है वैं वाइट कीजिएगा शैल के न है गोल्ड और शिल्वर दोनों का ट्रेंड अलग अलग है जब तक दोनों का ट्रेंड एक साथ सिंक नहीं होता तो बेटर है कि आप पोजिशन लेना अवाइड करें या तो गोल्ड पॉजिटिव हो जाए या सिल्वर वीक हो जाए तो ज्यादा बहतर रहेगा ट्रेट करना अब आते हैं क्रुड ओइल पर कि यह क्रुड ओइल का चार्ट तक्रीपन आदा परसंट डाउन है अपने लास्ट वीक की क्लोजिंग से बट अभी भी पॉजिटिव जोन में ही चल रहा है अगर आपने मेरा वीकली वीडियो देखा होगा तो उसका रेजिस्टन्स जो है बेलिस पचास वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है काफी टाइम से वीकली वीडियो आप मेंटा दरूर देखें कल मैंने वीडियो पड़ समय ने वीडियो अपलोड किया था आप चाहे तो मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं या इस वीडियो के लास्ट में जब आप पूरा लास्ट खतम हो जाएगा तो उसका लिंक देदूगा आपको स्क का सपोर्ट है चालिज डॉलर का कुछ एक चालिज बचास का इंट्रेस्टिंगली अभी भी कुछ ट्रेंट पॉजिटिफ ही चल रहा है तो अवाइट कीजिए का सेलिंग करना चालिज दोलर के नीचे ज़रू सेलिंग आ सकती है अब mcx के लेवल देखने से पाल एक बार यूरो को देख लते हैं यह है यूरो का चार्ट ऑल्मोस्स सत्रह सो पांच चल रहा है पॉजिट जोन में आ गया था लास्ट वी की है आज का रजिस्टन सपोर्ट देख लते हैं और वीडियो को लाइक करें बिना बन ना करें एक लाइक तो करी सकते हैं इतना कंजूसी ना करें और प्लीज लाइक करें 1750 का रजिस्टनस है यूरो का सपोर्ट है आज का 1680 का यूरो अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है बट 1680 करेगा और सस्टेन करेगा तो 1650 और 1650 तक चाह सकता है 1750 के उपन निकलता है तो फ्रेश बाइंग आ सकती है 1800 और 1850 तक की अब mcx के लेवल देख लेते हैं mcx के copper के natural gas के और nifty के लेवल मैंने community post में डाल दिये हैं अगर आप नहीं देख पा रहे हैं तो इसका मतलब आपने join का बटन नहीं दबाया है अब gold silver को देख लेते हैं gold चल रहा है 5550 mcx का आज का mcx के gold का resistance है 5720 mcx gold का support है आज का 5300 सिल्वर चल रही है December वाली एक साथ हजार 480 आज का silver का support है आज का साथ हजार राट सो आज की एक सिल्वर का resistance साथ हजार बासाथ हजार बीस वीडियो को लाइक करें बिना बन ना करें आप इसे शेयर भी कर सकते हो शेयर का बिटन दबाकर वीडियो को अपने Facebook पर, Twitter पर, WhatsApp पर जहां आप चाहों शेयर कर सकते हो कोई भी आपकी समस्या हो या कोई भी query हो आप नीचे कमेंट करें मैं आपको जरूर अपलाई करूँगा अब मिलूँगा आपको शाम के वीडियो में तब तक के लिए टेक केर बाबाई